बहुत बहुत स्वागत आप सभी का। आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV. AWAAZ INDIA TV देश के लोगों की आवाज़, लोकतंत्र की आवाज़, जनतंत्र की आवाज़, देश के आवाम की आवाज़। और आज इस वक्त स्टूडियो में माननीय VL Matang साहब, जो Bahujan Mukti Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, और आपको पता होगा कि सीधे सीधे इस देश में जो लोग मोदी और अमित शाह को सीधा चैलेंज करते हैं, उन लोगों में से एक VL Matang साहब इस वक्त एक जो देश में बहस चल रही है NPR के नाम पर, CAA के नाम पर, NCR के नाम पर, उस पर हम चर्चा करेंगे कि क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, लोकतंत्र क्या खतरे में है, क्या संविधान के विरोध में ये सब कानून हमारी संसद बना रही है। मातंग साहब, बहुत बहुत स्वागत आपका।
धन्यवाद।
सीधे हम आते हैं कि जो ये मुद्दा चल रहा है CAA का, NCR का, NPR का, आप क्या कहते हैं कि इस तरह का जो ये एक्ट ला रहे ला, लाया जा रहा है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट हो गया, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन हो गया, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर हो गया, क्या कहते हैं कि लोग कहते हैं कि ये तो संवैधानिक है, कुछ लोग कहते हैं ये असंवैधानिक है। तो आप लोगों को बताइए कि ये संवैधानिक है तो कैसे संवैधानिक है, अगर असंवैधानिक है तो कैसे असंवैधानिक है।
वास्तव में बीजेपी ईवीएम के माध्यम से केंद्र सरकार बनाया। अब ईवीएम से भरोसा लोग का उठ रहा है धीरे धीरे, तो मनमानी सारा करने का मूल कारण ईवीएम है,
जी।
ताकि लोगों के वोट का अभी उनको डर नहीं है कि वोट देंगे या नहीं देंगे, ताकि मशीन है ले लेंगे। नागरिकता संशोधन कानून 1955 बना
जी,
तो पर्याप्त था वो, ताकि जून 2015 में अगर 43,000 लोगों को, विदेशी लोगों को नागरिकता दी गई है तो 1955 का कानून पर्याप्त है। भाई नया ये सारा ये नया प्रोपेगेंडा करने की जरूरत क्यों पड़ी? और ये सारा नया प्रोपेगेंडा लोकतंत्र के विरोध में है, ताकि आर्टिकल 14 का उल्लंघन है। आप किसी धर्म के नाम पर किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकते।
जी।
आर्टिकल 19 का उल्लंघन है, आर्टिकल 21 का उल्लंघन है, आर्टिकल 25 से आर्टिकल 29 का उल्लंघन है। तो ये मौलिक अधिकारों के विरोध में है, मौलिक अधिकारों के विरोध में है।
आपको मालूम होगा, आप ज़्यादा पत्रकार है, आपको ज़्यादा जानकार है, पहली ऐसी सरकार है कि कानून के समर्थन में लोगों का जनमत बना रही है
बिल्कुल।
और बड़ी बड़ी रैलियां कर रही है, फिर भी लोगों का विश्वास नहीं बन पा रहा है। रैलियों में भीड़ भाड़ तो जुटा लेते हैं, लेकिन लोगों को विश्वास बना हुआ है। इसलिए जो अमित शाह कह रहे थे कि एक इंच पीछे नहीं हटेंगे, बार बार वो अपने बयान बदलते रहते हैं। अब आजकल नया सारा उन्होंने बात की, भाई डी नहीं लगाया जाएगा,
हम्म।
ये नागरिकता देने का कानून है, लेने का नहीं है। भारत के नागरिकता को कोई, नागरिकों को कोई परेशान नहीं किया जाएगा। ये बाहर से आने वाले लोगों का, जैसे इकतीस दिसंबर 2014 में ये जो नागरिकता संशोधन में उन्होंने कहा कि बाहर से आएंगे, उससे पहले जो आए हैं अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान से, उनको देने का मामला है। अगर उनको देने का मामला है तो 19 लाख नागरिकता, 19 लाख लोग की नागरिकता जब्त कैसे हो गई आसाम में? देने का मामला था, लेने का नहीं था, तो जब्त कैसे हो गई? सबसे बड़ा सवाल। उसमें साढ़े पंद्रह लाख तो नॉन मुस्लिम है, तो छीनने का कार्यक्रम तो अपने आप में प्रमाणित है। करनी और कथनी में अंतर है। मैं आपको जानकारी ये देना चाहता था, गृह मंत्रालय का रिपोर्ट है, वार्षिक रिपोर्ट 2018 और 19, पेज नंबर दो सौ बासठ पर लिखा हुआ है कि देश में NRC लागू करने की पूर्व शर्त होगी NPR करना।
हम्म।
जो कहते हैं NRC लागू नहीं करेंगे या NRC NPR का कोई लेना देना नहीं है, मैं पेज नंबर सहित बता रहा हूँ कि पूर्व शर्त होगी NRC करना होगा, डाटा कलेक्ट करना होगा। दूसरा इसमें सबूत के तौर पर बता रहा हूँ कि आसाम में NPR नहीं होगी क्योंकि वहाँ ऑलरेडी NRC हो चुकी है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप NRC करवाने के लिए NPR कर रहे हैं।
हम्म।
तीसरा सबूत है 2003 के नागरिक नियम जो बनाए गए उसमें बाकायदा ये लिखा हुआ है कि मौखिक रूप से लोगों को जानकारी कलेक्ट किया जाएगा और सरकार को अगर उन जानकारी में कोई संदिग्धता और डाउटफुल लगा तो लिखित तौर पर उनसे दस्तावेज प्रमाण पत्र मांगा जाएगा। जो कह रहे कि डी लागू नहीं करेंगे, लिखा हुआ है 2003 के नियम में। तो ये पब्लिक को गुमराह करने का कार्यक्रम है, संविधान को खत्म करने का कार्यक्रम है, नागरिकता छीनने का कार्यक्रम है S C S T O B C minority की।
तो संविधान के विरोध में है।
अब जैसे कि गृह मंत्री बोलते हैं, मोदी जी भी अपने भाषण में संसद में बैठकर उन्होंने जब भी इस पे बहस चल रही थी, इस एक्ट पे, CAA पे एक्ट चल रही, बहस चल रही थी, तब ये कहा गया कि जैसे पाकिस्तान का जब हम भारत का पार्टीशन हुआ, पाकिस्तान भारत से अलग हुआ, तो पाकिस्तान में जो लोग बसे वो जो हिंदू थे वो तब वहाँ से यहाँ नहीं आ सके। फिर बांग्लादेश जो पहले पाकिस्तान था, फिर 50 में बांग्लादेश की निर्मित हुई, फिर बांग्लादेश में जो हिंदू थे वो भारत में आने की कोशिश कर रहे थे। तो ये हमारे देश के ही नागरिक हैं जो दे बाहर देश में रह रहे, पाकिस्तान में रहे, अफगानिस्तान में रह रहे हैं, बांग्लादेश में रह रहे। तो ऐसे हिंदूज को, ऐसे बौद्धिस्ट को, ऐसे जैनिस्ट को, इनको हम, ऐसे सिखों को, इनको हम हमारे देश में ला रहे हैं। जब ऐसे हमारे भाइयों को हमारे देश में ला रहे हैं तो दिक्कत क्या है? ये बड़ा सवाल इस पर उठ रहा है।
दिक्कत ये है कि वो कह अलग रहे और कर अलग रहे, उनका कहने का अलग है और करने का अलग है, दोनों में बहुत बड़ी मतलब कॉन्ट्राडिक्टरी है।
जी।
मैंने आपको यही बात कहा कि 1955 का कानून पर्याप्त था। जून 2015 में 43,000 लोगों को, विदेशी लोगों को नागरिकता दी गई, तो 55 का कानून पर्याप्त है, उसमें किसी प्रकार का कोई किंतु परंतु है नहीं। और भारत का संविधान का आप किसी धर्म के आधार पर नागरिकता तय नहीं कर सकते, किसको देना किसको नहीं।
बिल्कुल।
वो लोग अगर शरण लेते हैं तो दुनिया का इतिहास है। अभी अमेरिका में आपको मालूम होगा ये जो ईवीएम का मुद्दा बड़े पैमाने पर वो ये करता सैयद शुजा, तो अमेरिका ने उसको मुस्लिम के आधार पर नागरिकता नहीं दी।
हम्म।
दलाई लामा को क्या बुद्धिस्ट के आधार पर नागरिकता दी गई? तो नागरिकता देने के लिए धर्म को मापदंड क्यों बना रहे हैं? मतलब भारत के मौलिक जो अधिकार, मतलब संविधान का जो मौलिक मौलिक मौलिकता है कि धर्म के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा, तो उसका वायलेंस कर रहे हैं, ये प्रॉब्लम है। और अगर उनको देने का मसला है तो यहाँ 19 लाख लोगों को छीनने का कार्यक्रम कहाँ से बन गया? फॉर एग्जाम्पल आसाम का आपको एग्जाम्पल बताते हैं, 1971 को आधार बनाया।
जी।
अब 1971 में 34% लोग ही साक्षर लोग थे, इसका मतलब 66% लोग निरक्षर लोग थे, स्कूल के दरवाजे नहीं देखा, तो डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट होने के बाद होने का सवाल ही नहीं है।
अभी भारत में 24 परसेंटेज लोग निरक्षर है, हाँ, ऑन डेट। तो उनके पास लिविंग सर्टिफिकेट होने का सवाल ही नहीं है, डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट होने का सवाल नहीं है। अरुण जेटली ने मुद्रा योजना में कहा कि भारत में 30 करोड़ लोग भूमिविहीन लोग हैं।
हम्म।
अब जिनके पास भूमि ही नहीं है, भूमि का दस्तावेज कहाँ से लाएगा वो? ताकि आपने वोटर कार्ड को आपने कहा मान्य नहीं होगा, आधार कार्ड मान्य नहीं होगा, पैन कार्ड मान्य नहीं होगा, ड्राइविंग लाइसेंस मान्य नहीं होगा, जमीन को आधार बनाया है। और अरुण जेटली मुद्रा योजना में राज्यसभा में कहा कि 30 करोड़ लोग भूमिविहीन है। तो ये डाटा बांग्लादेश और पाकिस्तान के लोगों के लिए है क्या? इधर की बता रहा हूं मैं।
जी।
एक करोड़ बहत्तर लाख लोग फुटपाथ पर रहते हैं। सरकारी आंकड़ा बता रहा हूं, मेरा नहीं, ज़्यादा ही होगा लेकिन सरकार कम करके सर्वे करके बताया। अब जो जिनके पास रहने को घर ही नहीं है तो घर के डॉक्यूमेंट कहाँ से आएंगे? आदिवासी जो लोग हैं, वन कानून के तहत उन्होंने साढ़े ग्यारह लाख केस पेंड, साढ़े ग्यारह लाख आदिवासियों का अस्तित्व सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़ा हुआ है, स्टे मिल गया, नहीं तो वो बेदखल होते, तो उनके पास डॉक्यूमेंट होने का सवाल नहीं है। और घुमंतु जाति के तेरह करोड़ लोग जो बंजारे लोग हैं, एक जगह से दूसरी जगह उनका स्थायी मतलब परमानेंट रहने का कहीं नहीं है, तो उनके पास डॉक्यूमेंट होने का सवाल नहीं है। बारह करोड़ स्लम्स एरिया में रहते, गांव देहात से स्लम्स में आए, आप इक्यावन का डॉक्यूमेंट मांग रहे हैं, कहाँ से उनके पास होगा? तो ये सारे डॉक्यूमेंट वहाँ के लोगों के लिए नहीं मांग रहे हैं, यहाँ के डॉक्यूमेंट के लिए यहाँ के लोगों से मांग रहे हैं।
वहां के लोग तो सीधा आके नागरिकता ले सकते हैं,
हाँ, वहाँ के लोगों के लिए नहीं मांग रहे हैं, यहाँ के लोगों के लिए मांग रहे हैं कि ये आपको देना होगा। अब स्टेटमेंट दे रहे हैं अमित शाह गृह मंत्री कि भारत के नागरिक को कोई परेशान नहीं किया जाएगा, उनकी नागरिकता बरकरार रहेगा।
बरकरार रहेगी।
कल यही स्टेटमेंट दोबारा बताएंगे कि हमने कहा था ना, भारत के नागरिक को परेशान नहीं किया जाएगा, लेकिन आप अपनी नागरिकता पुरवार नहीं कर पा रहे हो, इसलिए हम क्या करें? अगर पुरवार कर दिया होता तो आपको परेशानी नहीं होती थी। स्टेटमेंट वही रहेगा कि हम तो पहले ही कह रहे थे भारत का नागरिकों को परेशान नहीं किया जाएगा। आप भारत के नागरिक होते तो आप प्रमाण मतलब ये सारा दस्तावेज देते तो आपको परेशानी नहीं होती। चालाकी समझने की बात है, आम पब्लिक को जल्दी समझ में नहीं आ रहा है क्या कर रहे हैं। अब ये 19 लाख लोग को डिटेंशन कैंप में रखा हुआ है, आप हैरान हो जाओगे। उसका अगर डॉक्यूमेंटेशन वेरिफिकेशन किया जाए ना तो जितना स्टाफ रखा हुआ है ना 24 साल लगेगा। डॉक्यूमेंटेशन वेरिफिकेशन के लिए 24 साल लगेगा, मतलब 24 साल लोगों को सड़ाने का मामला है।
एक ही आपके पास प्रमाण, एक ही प्रमाण आपको सबूत काफ़ी है। दिनेश प्रजापति ओबीसी का आदमी, पार्वती प्रजापति ओबीसी उसकी मिसेस, उनके पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं था तो उनको डिटेंशन कैंप में डाला।
हम्म।
वो गुवाहाटी हाई कोर्ट में गए, गुवाहाटी हाई कोर्ट ने जजमेंट दिया, कोई बात नहीं, नागरिकता नहीं है आपकी तो आप अप्लाई करो, दस साल के बाद मिल जाएगी, तब तक आपके भारत के नागरिकों के मिलने वाली सारे सुविधा से वंचित किया जाएगा, इवन दस साल तक आपको वोट देने का भी अधिकार नहीं होगा।
सुविधाएं वंचित किया जाएगा।
तो वो तो पाकिस्तान से नहीं आए थे, वो तो बांग्लादेश से नहीं आए थे। मतलब आप दो, आप डिटेंशन कैंप में नहीं हो, बाहर रहो, लेकिन आपको वोट देने का भी अधिकार नहीं होगा। तो ये छीनने का नहीं, देने, ये देने का, देने का या लेने का है ये मामला।
एक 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 सीधी बात आपने जो कही कि आपने इस सारे मामले को NPR, NCR, CAA को ईवीएम के साथ जोड़ा है, सीधा सीधा इसकी जो हमारे देश में इलेक्शन पॉलिसी है उसके साथ जोड़ा है। क्या आपको लग रहा है कि क्या बीजेपी का जनाधार ईवीएम के वजह से बढ़ा था और अब कम हो रहा है, इसलिए इस तरह के इश्यूज खड़े किए जा रहे हैं?
बीजेपी का जनाधार ईवीएम की वजह से बढ़ा था। जब दो सीटें आई थी तब सात परसेंट वोट था एटी नाइन में, टू एटी एट में, two eighty two, two eight two, two hundred eighty two सीटें आई तब बत्तीस परसेंट वोट था, अभी चौंतीस परसेंट वोट है। लोगों का कोई काम हुआ नहीं, किसी, किसी प्रकार का कोई एक भी वादा पूरा हुआ नहीं। अब बीजेपी को डर लग रहा है कि पाँच, पाँच परसेंट वोट अगर डाउन जाता है, मतलब पाँच करोड़ भी अगर कम होते हैं दो हज़ार चौबीस के चुनाव में, तो उसको मैनेज किए से किया जाए तो Bangladesh, Pakistan, Indonesia, Malaysia, second step में इंडोनेशिया मलेशिया भी है, वहाँ से लोगों को यहाँ बसाया जाए तो उनके लिए तो बीजेपी सर्वसर्वा हो गई। तो पाँच करोड़ को बसाने के लिए आठ करोड़ को उजाड़ना पड़ेगा, ताकि यहाँ के लोगों को आप सुविधा नहीं दे पा रहे घर बार का, रोजगार का, तो वहाँ से आने वालों को कैसे देंगे? अगर उनको बसाना है तो यहाँ उजाड़ना पड़ेगा। तो ये नागरिकता से वंचित करने का कार्यक्रम है, नागरिकता देने का कार्यक्रम नहीं है।
जिस तरह से हम देख रहे हैं कि देश में जो आंदोलन चल रहे हैं कि कई जगह पर शाहीन बाग और इस तरह से आंदोलन चल रहे हैं और उसका दमन भी करना चाहती है सरकार, क्या बात है, सरकार को किस बात का डर है? क्योंकि इस आंदोलन से हमने देखा है कि इसके पहले भी देश में आंदोलन हुए, लेकिन इस आंदोलन में हमने देखा है कि दलित, आदिवासी और मुस्लिम माइनॉरिटीज़ एक साथ लड़ने के लिए सड़कों पर उतरे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। आपको क्या लगता है सरकार इससे घबरा रही है?
बिल्कुल सरकार एक साथ दो काम कर रही है, मुसलमानों पर फोकस कर रही है आरएसएस बीजेपी, ताकि एससी एसटी बीसी में ओबीसी में ये भ्रम फैला रहा है कि मसला केवल मुसलमानों का है।
जी।
कुछ लोग इस बात से खुश भी हैं कि केवल मुसलमानों का मसला है।
मुसलमानों का मसला है, हमारा मसला नहीं है।
जी।
तो मुसलमानों के प्रति घृणा फैलाकर आरएसएस का, बीजेपी का हमेशा ये पॉलिसी रहा है पोलराइज करने की हिंदू के नाम पर।
जी।
इस देश में एक समय था डिवाइड एंड रूल चलता था, अंग्रेजों की पॉलिसी नहीं थी। अंग्रेज नहीं था तब भी भारत में जातिवाद था, अंग्रेजों ने आकर जातियाँ नहीं बनाई, तो तब डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी थी। अब यूनाइट एंड रूल की पॉलिसी चल रही है, हिंदू के नाम पर सबको इकट्ठा करो, तरीके अलग अलग है। मुस्लिम घृणा पैदा कर कर आप इनको S C S T O B C में ये उनका माइंड सेट करो। तो बीजेपी मुसलमानों को बोलती है, कांग्रेस बोलती है मुसलमानों का नुकसान नहीं होना चाहिए, कम्युनिस्ट बोलती है मुसलमानों का नुकसान नहीं होना चाहिए, ताकि मुसलमानों को आइसोलेट करके जो अल्पसंख्यक है वो वो बहुसंख्यक बनना चाहते हैं टारगेट बनाकर। लेकिन मुसलमानों ये इससे मुसलमानों को कम नुकसान होगा, S C S T O B C को ज़्यादा नुकसान होगा, ऐसा हमारा मानना है। इसके लिए हम लोग continue S C S T O B C को जागृत करें, क्योंकि आप संख्या इनका ज़्यादा है ना, मुस्लिम पंद्रह परसेंट पंद्रह करोड़ है, तो बाकी का ये जो S C S T O B C seventy four बावन और साढ़े बाईस सेवेंटी फोर परसेंट, तो खामियाजा तो इसको ज़्यादा भुगतना पड़ेगा। संख्या के सिद्धांत को अगर आप आधार मानते हैं
बिल्कुल बिल्कुल।
तो नियम तो सबको लागू है, तो इसको ज़्यादा खामियाजा भुगतना पड़ेगा। तो वो लोग, सरकार डरी हुई है कि इनको मुसलमानों के तक उसको प्रोपोगंडा करो, मुस्लिमों को ज़्यादा वो डरा दिया है और इनको अंधेरे में रखा हुआ है।
हम्म हम्म हम्म।
इसी जगह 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 मुस्लिम डायरेक्ट प्रतिक्रिया कर रहे हैं। तो इसमें मीडिया का भी बड़ा रोल रहा है। वो मीडिया ये नहीं बता रहा है कि इनका भी नुकसान होगा, बता नहीं रहा है। प्रस्तावित मीडिया प्रस्तावित मीडिया ये नहीं बता रहा है। तो ये सरकार डरी हुई है, किसी भी तरीके से ये आंदोलन सफल नहीं होने चाहिए। अगर नहीं होती, डरी हुई नहीं होती, तो बीजेपी को एक हज़ार कार्यक्रम लेने की ज़रूरत नहीं होती अमित शाह को, राजनाथ सिंह को समर्थन में जगह जगह पूरे देश में जनमत बना, मतलब लोगों में लोगों का रुझान चेंज करने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये अपने आप में ये प्रमाणित हो रहा है कि सरकार इस मुद्दे पर बड़े पैमाने पर डरी हुई है।
हम्म हम्म हम्म। क्या इसको, इसके ज़रा दूसरे पहलू को हम देखते हैं, सिक्के के दूसरे साइड को हम देखते हैं कि इस तरह से जो आंदोलन हो रहे हैं, मुस्लिम कर रहे हैं, दलित कर रहे हैं, बाकी माइनॉरिटीज़ कर रही है, वो एक साथ आके इस तरह के आंदोलन कर रहे हैं। जैसे दिल्ली में हमने देखा शाहीन बाग में पिछले तीन महीने से आंदोलन चल रहा है, बेंगलोर में चल रहा है, नागपुर में चल रहा है, छोटे छोटे तहसील जो है वहाँ पे भी इस प्रकार के यहाँ का शाहीन बाग वहाँ का शाहीन बाग करके ये आंदोलन हो रहे हैं। इससे क्या ऐसा हो रहा है कि बाकी जो समाज है मुस्लिम को छोड़कर उनका एक इनके खिलाफ मत बनाकर एक पोलराइजेशन की प्रक्रिया, आपको क्या लगता है ऐसा हो सकता है इस आंदोलन की वजह से बाकी हिंदू पोलराइज होके बीजेपी के पक्ष में चला जाए?
वो उसका एजेंडा ही यही है, उसका एजेंडा ही यही है। और मुस्लिम प्रति प्रतिशोध प्रतिक्रिया मतलब मुसलमानों के विरोध में घृणा फैलाने के लिए उन्होंने कहा कि बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान से आने वाले नॉन मुस्लिम को नागरिकता दी जाएगी,
हम्म।
मुसलमानों को नहीं दिया जाएगा।
वो अपना तर्क देते हैं क्योंकि वहाँ जो मुस्लिम हो गए तो वो मुस्लिम राष्ट्र है, वहाँ मुस्लिम बहुल है और बहुल मुस्लिम राष्ट्र में मुस्लिमों को, चाहे वो भारतीय हो चाहे बांग्लादेशी हो, अगर वो पाकिस्तान में रहे उन पे अत्याचार नहीं हो सकता, ऐसा तर्क दे रहे हैं।
हमारा ये कहना है कि भारत का संविधान जो बनाया गया ये भारत के नागरिकों के लिए बनाया गया या विदेशी अदर कंट्री की पॉलिसी को ध्यान में रखकर बनाया गया है कि उनके नागरिकों को ध्यान में रखकर बनाया गया है। भारत का जो संविधान है, किसी देश का संविधान उसी देश के नागरिक नागरिक लोगों की सुरक्षा और उसको संवैधानिक अधिकार देने के लिए बनाया गया ना। तो यहाँ तो संवैधानिक अधिकार छीन रहे हैं ना, तो संवैधानिक विरोधी तो ये है, बता रहे अलग और तर्क अलग दे रहे, लेकिन छीन उधर के लोगों को दे रहे हैं।
बिल्कुल,
अजीब बात, उनका लॉजिक भी अजीब है। जो भारत पाकिस्तान के वक्त तो चले गए देश को छोड़कर, उनको दे रहे, जो देश के समर्थन में खड़े रहे वहां नहीं गए, गए
उनको मार रहे हैं।
उनको मार रहे और उनको देशद्रोही बता रहे। जो देश को छोड़कर चले गए उनके समर्थन में, जो देश के समर्थन में खड़े रहे नहीं गए वहां पर, उनको टारगेट किया जा रहा है। तो ये पोलराइज करने का तरीका नहीं तो क्या है।
इसकी क्रोनोलॉजी को थोड़ा हमारे दर्शकों को समझा के बताइए। पहले तो NPR आएगा, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर आएगा, उसके बाद NRC आएगा, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप, और उसके बाद की प्रक्रिया जो इनमें इन दो छलनियों से छल के जो आएंगे उन उनका C double A citizenship amendment act, इसके तहत उनको नागरिकता दी जाएगी। ये क्रोनोलॉजी क्या है, लोग इसको समझ नहीं पा रहे हैं।
उन्होंने डायरेक्ट NRC का मुद्दा पहले उठाया था, हम लोगों ने डीएनए का मुद्दा उठा दिया, डीएनए के बेस NRC होनी चाहिए।
जी।
उन्होंने एक स्टेप पीछे लिया तो NRC के विरोध में बहुत बड़ा जनमत हो जाएगा, डीएनए बीच में आ गया, तो उन्होंने कहा अभी हम NRC लागू नहीं करेंगे, NPR करेंगे।
जी।
मैंने आपको पहले ही कहा NRC NPR पूर्व शर्त है NRC की। गृह मंत्रालय के वार्षिक रिपोर्ट पेज नंबर 262 पर कि NRC की पूर्व शर्त NPR होगी, ये लिखा हुआ, पेज नंबर सहित बता रहा हूँ। अभी उन्होंने नया तरीका बताया लोगों को गुमराह करने के लिए कि हम कोई आपसे कागज़ नहीं लेंगे, किसी प्रकार का कोई आपसे सबूत नहीं मांगा जाएगा, वो आपके घर पर आएंगे, सरकारी जिसकी जिम्मेवारी होगी, टीचर्स हो या जो भी अधिकारी होगा, वो आपके पास आएंगे और आपसे ओरली जानकारी लेंगे, मौखिक, सबूत नहीं मांग रहे।
अब आपसे जानकारी लिया जाएगा तो उसमें बहुत सारा पहली बार ऐसी जानकारी है कि आपके फादर का जन्म कहाँ से हुआ। क्या देश का राष्ट्रपति अपने फादर का जन्म का सबूत दे पाएगा क्या?
नहीं दे पाएगा।
प्रधानमंत्री अपनी माताजी का सबूत दे पाएगा क्या? तो वो बहुत सारे ऐसे हैं। तो पहले आपसे जानकारी लिया जाएगा और फिर जानकारी के आधार पर आपको कहा जाएगा कि हमने जो आपने जानकारी दी, हमको सबूत नहीं चाहिए, आपने दी। अगर पूछा कि आपके दादाजी का, पिताजी का जन्म जन्म स्थान या सबूत है, तो आप बोलेंगे नहीं है। नहीं नहीं, कोई बात नहीं, हमको सबूत नहीं चाहिए, केवल पूछ रहे। आप जानकारी आप चलेंगे, फिर उस जानकारी में आपको क्या करेंगे, बोलेंगे साइन करिए, आपने जानकारी दी है उतना ही, सबूत नहीं चाहिए। तो हो गया सेल्फ डिक्लेरेशन,
बिल्कुल।
आपका सेल्फ डिक्लेरेशन हो गया गवर्नमेंट के पास।
जी।
अब जैसे सेल्फ डिक्लेरेशन आ गया तो 2003 का नियम के तहत मैंने कहा ना कि मौखिक जानकारी के देने के बाद अगर संदिग्धता दिखाई दी, डाउटफुल किसी का दिखाई दी, तो सरकार उससे दस्तावेजी प्रमाण पत्र मांग सकती है, देना होगा। बोल रहे कि हम डी नहीं लगाएंगे, लेकिन आपसे भी इन इनका आप दस्तावेजी सबूत, क्योंकि जानकारी ऑलरेडी उनके पास आ गया, दस्तावेजी प्रमाण पत्र मांगेंगे। अब सरकार बोलेगी इतने दिन में जमा करो, सेकंड स्टेप शुरू हो जाएगा। एक तो लिस्ट बनाया जाएगा संदिग्ध लोगों का, सेकंड तीसरा स्टेप प्रमाण पत्र मांगा जाएगा, चौथा नहीं है तो आपको ये कहा जाएगा, फॉरेन ट्रिब्यूनल में डाला जाएगा कि भारत की नागरिकता के आपके पास सबूत नहीं है, कोई बात नहीं, आप अन्य कौन से देश से आए उसका प्रमाण पत्र दीजिए। अब इधर का ही नहीं है तो उधर का होने का सवाल ही नहीं है। तो हो गया डिटेंशन कैंप का शुरू कि आप ना भारत की नागरिकता सिद्ध कर पा रहे हैं और ना ही आप अन्य देश से कहीं आए हैं उसकी नागरिकता सिद्ध कर पा रहे हैं, तो आप इलीगली तरीके से भारत में रह रहे हैं।
किसी और राष्ट्र
तो डिटेंशन कैंप का शुरू हो गया पांचवा स्टेप। अब ये जो चल रहा है ये लोगों को समझ में नहीं आ रहा है और सरकार बोलती है कि हम उनको किसी से कुछ लेने वाले नहीं है, छीनने वाले नहीं है, देने वाले हैं। लेकिन ये जैसा ही डाटा आपने दिया, सरकार के पास ये डाटा आ जाएगा, इसके भयानक दुष्परिणाम होंगे।
आप इमेजिंग नहीं कर सकते हो इतने बड़े दुष्परिणाम होने वाले हैं।
जैसे कि हम इमेजिन करना चाह रहे हैं इस बात को कि अगर इस तरह से NPR के बाद NRC, NRC के बाद CAA, ये सब जो चीज़ें हैं, तो हम जैसे देख रहे हैं कि अगर इस तरह को ज़मीनी स्तर पर इस सब को लागू किया गया और प्रैक्टिकली इसको हम अमेंडमेंट करना चाहते हैं, तो जैसे हम देख रहे हैं कि पूरे भारत में एक बड़ा सिविल वॉर, जिसको गृह युद्ध करते हैं कहते हैं, क्या गृह युद्ध की शुरुआत है? देश के टुकड़े करने की ये शुरुआत है?
बिल्कुल 200%। वो गृह युद्ध से पहले, सिविल वॉर करने से पहले आपको इतना पंगु बनाना चाहते हैं कि आप उनके सामने टिक ही नहीं पाएंगे। तरीका अलग है, तरीका अलग है। दुष्परिणाम क्या होगा? पहला, अगर आप डिटेंशन कैंप में गए तो नंबर एक, आपको वोट के अधिकार से वंचित किया गया।
बिल्कुल।
मैंने एग्जाम्पल दिया। नंबर एक, वोट के अधिकार से वंचित। नंबर दो, जब वोट का अधिकार से वंचित किया गया तो चुनाव लड़ने का मामला ही समाप्त हो गया,
समाप्त हो गया।
तो लोकतंत्र के दायरे से बाहर हो गए।
बिल्कुल।
वोट के अधिकार से वंचित तो लोकतंत्र के दायरे से बाहर हो गए।
बाहर
नंबर तीन, आपके अकाउंट में पैसा है, अभी ये अकाउंट नंबर मांगा गया है, लेकिन नागरिकता पुरवा नहीं कर पाए तो आपका बैंक अकाउंट में जितना पैसा है
वो आपका नहीं रहेगा,
वो आपका नहीं रहेगा, जब्त हो जाएगा। नंबर चार, आपका रिजर्वेशन समाप्त। अगर देंगे मुस्लिम हिंदू के नाम पर तो आप कहेंगे एस सी एस टी का रिजर्वेशन, तो बोला हमने हिंदू के नाम पर दिया है, एस सी एस टी के नाम पर नहीं दिया आपको नागरिकता। ओबीसी की जाति जनगणना समाप्त, हिंदू के अकाउंट में जमा हो जाएगा। आपका एट्रोसिटी का कानून समाप्त हो जाएगा,
संपत्ति रखने का अधिकार समाप्त हो जाएगा।
समाप्त हो जाएगा। एट्रोसिटी का कानून समाप्त हो जाएगा, ताकि आप किसी देश में आप बोलेंगे कि भाई ये अन्याय अत्याचार हुआ या किसी के बलात्कार हुआ तो आपसे पहले नागरिक को ये प्रमाण पत्र मांगा गया कि आपका मुकदमा बाद में दायर करते, पहले आप नागरिक हो।
इस दायरे में आते हो कि आपको न्याय दे सके।
जुडिशरी में भारत के संवैधानिक संवैधानिक अधिकारों के संदर्भ में है ना, तो आप नागरिक नहीं हो।
बिल्कुल।
नंबर नेक्स्ट, जो डाटा कलेक्ट होगा, किसका मकान कच्चा है, पक्का है, क्या है, कितने लोग हैं, ऑलरेडी आधार से लिंक कर दिया जाएगा। 2022-23 में जो अभी नया अमेंडमेंट आया है शत्रु संपत्ति का, वो छीना जाएगा।
हम्म।
आपको लगता होगा ऐसे कैसे छीना जाएगा, मेरे पिता, अगर मेरे बाप की ज़मीन मुझे, मेरे बाप ने मुझे मकान मेरे नाम पर किया, डॉक्यूमेंट है, कैसे छीना जाएगा? आप कुछ बोलते ऐसे कैसे होगा? तो उत्तर प्रदेश का देख लो ना कानून, जो लोग संघर्ष कर रहे हैं उनको पब्लिक प्रॉपर्टी डैमेज के नाम पर नोटिस थमा रहे हैं और रिकवरी कर रहे हैं। अगर आप देने लायक नहीं हो, अगर पाँच लाख का नोटिस दस लाख का नहीं देना, आपके मकान की नीलाम सरकार कर रही है, डॉक्यूमेंट आपके पास है, सरकार कर रही है। नागरिक होने के बाद, नागरिक नहीं होने के बाद तो संपत्ति शत्रु संपत्ति घोषित हो गई।
हम्म।
ये भयानक है, इतना आसान नहीं है। अगर किसी महिला पर बलात्कार हुआ या कुछ हुआ, केस करने गए, मुकदमा तक दायर नहीं होगा। आप कहेंगे अरे ऐसे कैसे संभव है, आप कुछ भी बता रहे हो। यहाँ तो फॉरेनर लोग आते हैं, उनके साथ कभी कुछ होता है दुर्घटना तो उनका भी केस सरकार करती है। अगर कोई महिला फॉरेनर आई, उसके ऊपर बलात्कार हुआ तो मुकदमा होता है, और इधर के लोगों का कैसे नहीं होगा? तो वहाँ से जो आते हैं फॉरेनर लोग, तो उनके पास वहाँ की नागरिकता के प्रमाण पत्र है, किस देश से आए, उसके डॉक्यूमेंटेशन है। तो आपके पास तो ना उस देश का डॉक्यूमेंटेशन है, ना इस देश का डॉक्यूमेंटेशन है, ना उस देश का डॉक्यूमेंटेशन है, ना इस देश का डॉक्यूमेंटेशन है। तो बहुत भयानक परिस्थिति, इवन आने वाली नस्लों को खत्म करने की योजना चल रही है।
जैसे आपका आप, हाँ जी,
एक लाइन से आने वाली नस्लों को खत्म करने की योजना चल रही है। अगर किसी पति पत्नी को उठाया गया डिटेंशन कैंप में, महिला को महिला के डिटेंशन कैंप में रखा, जेंट्स को जेंट्स में रखा, तो उसकी नस्ल से आगे बढ़ने वाली है क्या? उधर उनको प्रजनन के लिए सुविधा उपलब्ध करवाने वाले है क्या? किसी पच्चीस तीस साल की, अगर बीस बाईस साल की लड़की को अंदर कर दिया डिटेंशन कैंप में, प्रमाण पत्र नहीं है, और चौबीस पच्चीस साल के लड़के को भी अंदर कर दिया, तो वहाँ शादी होने वाली है क्या उन दोनों की? जनरेशन को ख़त्म करने की योजना है, इतना भयानक साजिश है, सिविल वॉर से भी खतरनाक है। सिविल वॉर में तो लोगों को आंखों से दिखाई देता है, उससे भी भयानक मामला चल रहा है। जवान बच्ची को अगर डिटेंशन कैंप में डाला गया, वहाँ उसका फिजिकली कितना हाँ टॉर्चरिंग होगा, हैरेसमेंट होगा, वो डिटेंशन कैंप में बाहर जाकर कंप्लेंट लिखवाने लायक लायक होगी क्या अधिकारी मेरे साथ ऐसा किया? मतलब आप इनइमेजिन कर सकते हैं। भयानक, मतलब एकदम भयानक है। सिविल वॉर से भी, सिविल वॉर तो आंखों से दिखता है, ये सिविल वॉर से भी भयानक परिणाम भारत में होने जा रहा है। तो इसका मीडिया लोगों तक पहुंचाता नहीं है बात, इसलिए लोगों को इसकी गंभीरता नहीं मालूम है।
जिस तरह से आपका संग, आपका संगठन, आपकी पार्टी और आप खुद इस तरह से NRC अगर करनी है तो डीएनए के आधार पर NRC होनी चाहिए, डीएनए टेस्ट होना चाहिए। ऐसा तर्क आप क्यों दे रहे हैं कि डीएनए के आधार पर ही NRC होनी चाहिए? एक बात तो इसको फिर ये समझा जाए कि आप एक तरह से NRC का समर्थन भी कर रहे हैं।
हम इसलिए तर्क कर रहे हैं कि बीजेपी आरएसएस का जो लॉजिक है उसमें कट जाता है।
हम ये कह रहे हैं अगर भारत बांग्लादेश अलग नहीं हुआ होता तो आज बांग्लादेश के नागरिक जो है वो कहाँ के नागरिक कहलाते?
भारत के नागरिक कहलाते,
भारत पाकिस्तान अलग नहीं हुआ होता तो आज पाकिस्तान के नागरिक है वो कहाँ के नागरिक कहलाते?
वो भी भारत के नागरिक कहलाते,
इसमें तो कोई दो राय नहीं। अगर ये देश अलग नहीं हुआ होता तो वहाँ का नागरिक यहाँ का नागरिक कहलाता। तो हम ये कह रहे हैं अगर आप डीएनए करवाना चाहते, आप अगर NRC करवाना ही चाहते हैं देश की सुरक्षा के लिए, तो हमारा ये कहना है कि कागजात गुम भी हो सकता है। इतने लोगों को आपने बताया, आदिवासियों के पास नहीं हो सकता है, घुमंतु के पास नहीं हो सकता है, जो स्लम्स एरिया में रहने वालों के पास नहीं हो सकता है, अनएजुकेटेड के पास नहीं हो सकता है।
अनएजुकेटेड लोगों के पास नहीं है।
बाढ़ग्रस्त परिस्थिति है, बहुत लोग कागज गुम हो जाते हैं। अब दिल्ली में दंगे फसाद हुए, लोगों के घर जलाए गए। पहले तुम डॉक्यूमेंट जलाओगे और बाद में मांगोगे कि तुम्हारे पास डॉक्यूमेंट है क्या? नहीं समझ में आता हम लोग को। पहले तुम घर बार जलाओगे, डॉक्यूमेंट जलाओगे, उसका घर बार जलाओगे, डॉक्यूमेंट जलाओगे, बाद में प्रमाण पत्र मांगोगे कि तुम्हारे पास लाओ डॉक्यूमेंट। बहुत गेम प्लान चल रहा है। आपने सिविल वॉर का पूछा इसलिए बता रहा हूँ। तो मेरा ये कहना है, करना है तो डीएनए बेच करो ना, क्या दिक्कत है? डीएनए फर्जी बन नहीं सकता किसी का, कागज फर्जी बन सकता है, कागज फर्जी बन सकता है, डीएनए फर्जी नहीं बन सकता। कागज गुम हो सकता है अनपढ़ आदमी से भी, डीएनए गुम हो नहीं सकता क्योंकि प्रत्येक आदमी के शरीर में है।
बिल्कुल।
तो मोहन भागवत जी का ये कहना है कि सबका डीएनए एक है, तो डीएनए बेस्ड NRC से डर क्यों रहे हो? NRC डीएनए बेस्ड NRC कराओ ना फिर। आप कह रहे हो कि सबका डीएनए एक है पूरे भारतवासियों का, तो फिर करा लो डीएनए बेस्ड NRC, क्या दिक्कत है? तुम कैसे भारतीय नागरिक हो? डीएनए, हाँ, तुम डीएनए से, हम कह रहे हैं कि डीएनए बेस्ड NRC करो, अगर नागरिक है भारत के तो तुमको डरना चाहिए नहीं चाहिए, और डर रहे हो तो नागरिकता का अपने आप आपके सामने दिक्कत आ रही है शायद डीएनए डीएनए में, तो आप कह रहे हो तो हम भी कह रहे हैं कराओ डीएनए NRC. छह लाख गांव तक हम मूवमेंट चला रहे, डीएनए बेस्ड NRC होनी चाहिए। तो इसमें गलत कहाँ है हम लोग?
इस चर्चा के अंतिम मुद्दे पर जाते हैं कि हम NPR का विरोध करें, CAA का विरोध करें, NRC का विरोध करें, लेकिन इस सब का विरोध करते हुए हमारा सूत्र क्या होना चाहिए, कैसे इसका विरोध होना चाहिए? क्या अदालतों के द्वारा या सड़कों पर आकर, किस तरह से आपकी पार्टी, आप किस तरह से इसको देखेंगे?
हमारी पार्टी ये कह रही है एक अप्रैल को, पहले हम लोगों ने 26 मार्च को भारत बंद का ऐलान किया था, तो कोरोना की वजह से हम लोगों ने उसमें थोड़ा चेंज किया।
जी।
ये आपातकालीन स्थिति जो महामारी का डिक्लेयर किया गया, तो लोगों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हम लोगों ने उसको एक तारीख घोषित किया है।
पूरे भारत में NPR बायकॉट आंदोलन चल रहा है।
जी।
इसमें हमारा ये तर्क है कि आप हमसे प्रमाण पत्र मांग रहे हो तो हम पहले सरकार के सामने सवाल उठाते हैं कि 1955 में हमारे बाप दादा भारत के नागरिक थे या नहीं थे, पहले आप लिस्ट लाओ। लिस्ट होगा ना भारत सरकार के पास 1955 का, इतने साल का कुछ भी डॉक्यूमेंटेशन भारत सरकार ने नहीं रखा। तुम्हारे आप लोगों से तीन साल में राफेल की फाइल फाइल गायब हो जाती है और हमसे पचास साल का सबूत मांग रहे हो, सत्तर साल का सबूत मांग रहे हो। तो हमारा ही कहना है NPR बायकॉट
जी।
नहीं देंगे जानकारी, क्योंकि आप हमारी जानकारी का हमारे विरोध में इस्तेमाल करना चाहते हो। कानून इजाजत नहीं देता किसी भी मुजरिम को खुद के विरोध में गवाही देने की, कानून इजाजत नहीं करता, वो डॉक्यूमेंटेशन माना नहीं जाता खुद के विरोध में ही गवाही देने का। जब भारत अगर 1955 में धारा तीन के तहत बताया गया है कि जन्म से ही नागरिकता मिल जाती है, उसका पूरा फॉर्मेट है। धारा पाँच के तहत भी बताया गया है। और प्रधानमंत्री के संदर्भ में पूछा गया कि प्रधानमंत्री की नागरिकता का सबूत क्या है, तो उन्होंने कहा जन्म से ही, जन्म ही इसका आधार है कि भारत के नागरिक है। तो ये नियम दूसरों के लिए क्यों नहीं हो सकता? प्रधानमंत्री भी भारत का नागरिक है, आम आदमी भी भारत का नागरिक है, तो जो नियम आपके लिए लागू है वो दूसरे को क्यों नहीं हो सकता? दूसरों के अलग क्यों? तो NPR बायकॉट का आंदोलन चल रहा है, मोहल्ला कमेटी बन रही है पूरे भारत में। हम लोगों ने उनतीस जनवरी को भारत बंद किया था, शायद इसका भी आपको जानकारी होगा। उस समय दस हज़ार पॉइंट बनाए थे हम लोगों ने, और इस समय हम लोगों ने एक लाख पॉइंट बनाए हैं। हर तहसील में पा, पा, हर तहसील में पाँच हज़ार तहसील में बीस पॉइंट बनाए हैं। पाँच हज़ार गुणा बीस एक लाख लोग, एक लाख पॉइंट बनाया है। एक लाख पॉइंट का आधार बनाया है छः सात लाख गाँव, छः सात गाँव को कवर करने का। तो ये छः सात लाख गाँव तक मैसेज जा रहा है। साधारण मामला नहीं है, ये अस्तित्व का मामला है, आने वाली पीढ़ियों के अस्तित्व का मामला है। तो बड़े पैमाने पर यह आंदोलन को हम लोग NPR बायकॉट का आंदोलन जो वामन मेश्राम साहब ने बहुजन क्रांति मोर्चा से घोषित किया है, Bahujan Mukti Party इसका पूरा समर्थन करती है। भारत के दस हज़ार संगठन, मिनिमम दस हज़ार, मैक्सिमम पच्चीस हज़ार संगठन छोटे मोटे इसके समर्थन में हैं, और दस हज़ार लोग ने पंद्रह दिन का टारगेट बनाया हुआ है कि डेली दो गांव कवर करेंगे, तो दस हज़ार गुणा दो बीस हज़ार डेली गांव कवर कर रहे हैं। पंद्रह दिन में पंद्रह दिन इंटू बीस हज़ार तीन लाख गांव तक हम लोग पहुंचने की रणनीति पर काम कर रहे हैं। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार किलोमीटर है।
स्क्वायर किलोमीटर है, बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार किलोमीटर। तो हम तीन लाख पॉइंट बना रहे, दस लाख पॉइंट में हम पॉइंट बना रहे हमारा। तो इस देश में अगर हमारे अस्तित्व पर सवाल आया तो सरकार NPR अपनी जगह करेगी, हम लोग भी अपना NPR शुरू करेंगे।
तो सरकार अपना NPR अपनी जगह,
NPR अपना करें, हम हमारा डाटा कलेक्ट करेंगे कि हमारे किन किन लोगों के पास, हम हमारा NPR शुरू कर देंगे फिर दस किलोमीटर की रेंज में। तो इतना बड़ा आंदोलन इस देश में होने जा रहा है, जन आंदोलन होने जा रहा है, तो सरकार उसको डिले करने के लिए समय समय पर अब कोरोना का सहारा ले रही है। तो जितना समय हमारा किल करने का कर रही है, इतना हम ज़्यादा तेज़ी से दस गुना मेहनत कर रहे हैं ताकि दस गुना ताकत के साथ इस इस मुद्दे पर सामने आएंगे। और ये लड़ाई केवल मुसलमानों की नहीं है, मुसलमान अकेला लड़ेगा तो उनको फ़ायदा होगा। ये लड़ाई S C S T, O B C और मुसलमानों का है, संयुक्त लड़ाई है। ये आने वाली पीढ़ियों को, आने वाली संविधान को बचाने का, गृह युद्ध से बचाने का, संवैधानिक अधिकारों को बचाने का और भाईचारा पैदा करने का ये बहुत बड़ा अभियान चल रहा है छह लाख गाँव में। तो NPR बायकॉट का अभियान पूरे देश में चल रहा है। मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने भी घोषित किया है, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना वली रहमानी साहब ने भी NPR बायकॉट का घोषित किया है, वामन मेश्राम साहब ने भी घोषित किया है। तो हमारी पार्टी इस NPR बायकॉट में पूरा भारत बंद के समर्थन में एक तारीख को हम लोग जी जान से लगे हुए हैं। तो ये देश के संविधान को बचाने का मामला है, आने वाली जनरेशनों को बचाने का मामला है।
तो ये संविधान को बचाने का मामला है, आने वाली जनरेशन को बचाने का मामला है। आ, हम पूरी तरह से नकार देंगे NPR को और किसी भी प्रकार की जानकारी नहीं देंगे। इसका एक बड़ा आंदोलन बामसेफ की ओर से, Bahujan Mukti Party के Bahujan Mukti Party के ओर से, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ओर से और तमाम जितने भी
बहुजन क्रांति मोर्चा, बहुजन क्रांति मोर्चा के माध्यम से चल रहा है, उसमें ये लोग सारे समझ।
बहुजन क्रांति मोर्चा के माध्यम से चल रहा है, तमाम जितने भी संगठनाएं हैं वो संगठनाएं इसमें शामिल हो रही है कि हम किसी भी प्रकार की जानकारी सरकार को नहीं देंगे, NPR लागू नहीं होने देंगे, NRC लागू होने नहीं देंगे और CAA का पुरजोर विरोध करेंगे, क्योंकि हमें इस देश का संविधान बचाना है, इस देश का भाईचारा बचाना है और इस देश में सिविल वार न हो इसकी पूरी जवाबदारी हमें लेनी है और देश को टुकड़े टुकड़े होने से भी हमें बचाना है। VL Matang साहब, आप इस वक्त हमारे स्टूडियो में आए, अपना एक वक्त दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी धन्यवाद।
आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV, देखते रहिए AWAAZ INDIA TV.